नमस्कार दोस्तों, UPVC windows training series में आज हम आपको बताएंगे, जो कि पिछले Video में जैसा हमने आपको बताया था कि डोर का जो आपको सैस का साइज़ निकालना है, है ना, इसका हमने बताया था कि पाँच पाँच एम एम का आपको लेना है ओवरलैप, पाँच एम एम का इस साइड, पाँच एम एम का टॉप पे और पाँच एम एम का इस साइड, और नीचे से पाँच एम एम ऊपर रखना है। ये बताया था हमने Video में। और ये Video सीरीज़, ये पाँच, चार या पाँच जितने पार्ट्स बनेंगे उनका टारगेट ये है कि आप किसी भी डोर का, किसी भी प्रोफाइल का डोर बना रहे होंगे तो आप सही साइज़ निकाल पाएंगे, जो कि सॉफ्टवेयर से भी अच्छा होगा। अब मैं क्यों कह रहा हूँ कि सॉफ्टवेयर साइज़ से भी अच्छा होगा, क्योंकि अगर आप इसको नीचे से देखिए इस डोर को, तो आपको दिख रहा है कि आपका ये वाला गैप ज़्यादा है और यहाँ पे गैप कम है। इस साइड हमने मीज़र किया था, गैप था पंद्रह एम एम और यहाँ पे था तीन एम एम, जबकि हमने बोला है पाँच एम एम बीच से छोड़ना है, है? क्योंकि जब भी कोई साइज़ ली जाती है आपकी विंडो या डोर की, आप तीन जगह से लेते हैं, दो तो कोनों से, एक यहाँ से, एक इस कोने से और एक बीच से लेते हैं, जिससे आपको पता लगता है स्लोप कितना है आपके नीचे या फिर आपके टॉप पे, इससे पता लग जाता है आपको। और फिर एग्जैक्ट फिट का आप साइज़ लेते हैं और आपको पता रहता है कि गैप कितना आने वाला है, ये पंद्रह एम एम और तीन एम एम का टेपर ऐसे कुछ होगा क्या, क्योंकि जब आप ऐसे साइज़ निकालेंगे तो सॉफ्टवेयर से एकदम फिक्स निकलेगा और फिर आपको इसमें ऐसे इसको भरना पड़ेगा, है ना, क्योंकि ऊपर नीचे हो जाएगा। और अगर आपने खुद से साइज ऐसे निकाले होंगे तो आप इसका एक साइड का फ्रेम थोड़ा बड़ा भी ले सकते हैं, जिससे कि वो नीचे आ जाए। और फिर अगर डोर भी लेंगे तो आपको एग्जैक्ट पता होगा कि मैं कितना रखूं, ये तीन एम एम तक ही आ रहा है, इसको एक एम एम और नीचे करना है या नहीं करना है। तो इसलिए हम इस Video को डिटेल से समझा रहे हैं, जिससे आपको पता रहे कि भाई ये पाँच पाँच एम एम का क्यों आया। अब जैसे ये बात करते हैं कि पाँच ही एम एम का गैप क्यों आया, तो जब पाँच एम एम का गैप होता है ना, आपके हार्डवेयर पे डिपेंड करता है। ये जो इसमें आपके डोर लॉक लग रहे हैं ना, आपको ये मीज़र करना है कि ये कितना है। जैसे ये दस एम एम है, क्योंकि जब आप ये सेस की बात करें, जब ये सेस होता है ना आपका, ये पी एम सिक्सटी वन है जो प्रोफाइल हम यूज़ करते हैं, उसमें इसका साइज़ एक साइड से एक सौ चार है और दूसरी साइड से एट्टी फोर है। तो उसके हिसाब से तो यहाँ पे सिर्फ बीस एम एम बचा हुआ है, तो आपके पास बीस एम एम वेरिएंस है जो आपके ये लॉक, जो कि आपका ये लॉक का पार्ट है और आपका सेंट्रल स्ट्राइकर, आपको दोनों का साइज पता होना चाहिए, क्योंकि जब ये हल्का सा इसके ऊपर लगेगा और उसके बाद हल्का सा टच होगा ये इसके ऊपर, और जब ये डोर क्लोज होगा, है ना, तो ऐसे आवाज़ के साथ आपका कटक से डोर बंद हो जाएगा। तो ये दोनों का साइज आपका गवर्न करेगा कि आपका कितना ओवरलैप आना चाहिए, क्योंकि अगर आप इससे ओवरलैप मेज़र करेंगे कि पूरी की पूरी गैस्केट हो जाए तो गलत आ जाएगा, आपको अपने हार्डवेयर भी कंसिडर करने होते हैं। और दूसरा मेन पॉइंट आपको ऐसे भी देखना पड़ता है, जैसे ये जो इसकी सैस का कटा हुआ पीस रखा है ना, ये इसी सैस का है, इस सैस का है ऐसे, जिससे आप पहले जब निकाल रहे हैं फर्स्ट टाइम तो अपनी प्रोफाइल को चेक करिए। अब यहाँ पे ये जो स्लॉट का पार्ट है इसमें ये स्पैग लगा हुआ है, है ना, ये वाले स्लॉट के पार्ट में, ये जो स्लॉट का पार्ट है यहाँ पे स्पैग लगा हुआ है, ये प्लेन आ रहा है, प्लेन आ रहा है। तो ये आपको मीज़र करना है कि ये 20 बोला है, 20 ही है कि 21 है, क्योंकि एक एक एम एम का फ़र्क आ सकता है। तो जब इसको मीज़र करके आप चेक कर लेंगे कि ये 20 ही है, हैं तो सबका 20 ही आएगा आपका। और उसके बाद आपने जो स्पेक जो यूज़ कर रहे हैं उनका ये पार्ट चेक कर लिया है ना, ये 10 आ गया, और अगर ये 5 है तो 5 का ओवरलैप आएगा, क्योंकि 10 प्लस 5 15 और ये 5 ओवरलैप करेगा तो सही फिट बैठेगा, हल्का सा टच करेगा। और अगर आपने एक एम एम ऊपर चढ़ाना है तो 6 का ओवरलैप कर लेना। तो इससे आपको पता लगेगा कि भाई ये मैक्सिमम आपका मैक्सिमम 6 का आ रहा है या 7 का आ रहा है या मिनिमम 5 का ओवरलैप लेना है। इससे और क्लियर हो जाएगा आपको। आपके हार्डवेयर चेंज भी होते हैं तो आप ऐसे साइज चेंज कर पाएंगे। ये आपको आइडिया देगा कि ओवरलैप कितने का रखना है, क्योंकि ये आपको पता है कि ये डोर की विड्थ, जैसा पहले वीडियो में बताया था, 912 विड्थ है और 2112 इसकी हाइट है। 912 और 2112 उसमें हमने बताया था कि ये फ्रेम 47 होता है और इसमें 5 एम एम का आपका ओवरलैप है। अगर ओवरलैप 6 एम एम का है तो कैलकुलेशन वैसी चेंज हो जाएंगी, जैसे 5 से इधर 42 बचेगा, 42 प्लस 42 है ना, तो दोनों साइड से, तो ये तो 84 माइनस करके विड्थ में से सैस का आपको सैस की विड्थ निकल जाएगी, है। और ऊपर से 42 है और नीचे से 5 एम एम छोड़ना है तो सैंतालीस एम एम माइनस कर देंगे हाइट में से, तो वो निकल जाएगा। बट अगर आपने हार्डवेयर से चेक किया कि आपका 6 एम एम आ रहा है या 7 एम एम आ रहा है, क्योंकि आपने पूरे देखने हैं, ये जो डोर स्ट्राइकर भी हैं इनको मेज़र करके हैं, और उसके बाद आपका आएगा कि भाई 7 से ज़्यादा हो गया ओवरलैप तो आपके हार्डवेयर नहीं बैठेगा, और 5 से कम हुआ तो आपकी साउंड इंसुलेशन नहीं होगी। तो ये चीज़ों को कंसिडर करते हुए आप कमेंट कीजिए कि कितना इसका साइज होना चाहिए, फिर हम लास्ट Video में इसको मेज़र करके बताएंगे कि बेस्ट साइज़ कितना निकला। धन्यवाद दोस्तों।